हमारे रीजन के अंदर इन दिनों india out कैंपेन्स का मौसम चल रहा है। मालदीव्स के बाद bangladesh के अंदर भी india out campaign स्टार्ट हो गई है, लेकिन bangladesh वाली जो india out campaign है ये इनिशियल स्टेज में मालदीव्स वाली campaign से ज़्यादा इफेक्टिव साबित हो रही है। इसकी वजह यह है कि मालदीव्स वाली जो india out campaign थी उसको इंटरनेशनल लेवल पर हेडलाइंस बनाने में काफ़ी अरसा लगा था, काफ़ी महीने लगे थे। लेकिन ये जो bangladesh वाली india out campaign है ये इंस्टेंटली, यानी इसको शुरू हुए अभी कुछ ज़्यादा अरसा हुआ ही नहीं है, कुछ हफ्ते हुए हैं सिर्फ, लेकिन ये इंटरनेशनल जो न्यूज़ आउटलेट्स हैं उनके अंदर हेडलाइंस बना चुका है। मुख्तलिफ जो इंटरनेशनल न्यूज़ आउटलेट्स हैं उसके अंदर इसके बारे में छपा है और उसमें माना गया है कि india out campaign यहाँ पर असर दिखा रही है। कल ये हुआ है कि एक बहुत बड़ा न्यूज़ आउटलेट है हांगकांग का, साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट, ये 120 साल पुराना न्यूज़ आउटलेट है और it's one of the biggest news outlets in our region. South China Morning Post ने भी इस मूवमेंट के बारे में रिपोर्ट किया है और उसमें भी उन्होंने कहा है कि ये जो तहरीक है इसका बड़ा असर पड़ रहा है ग्राउंड पे। कहते हैं कि Bangladeshis launch India out campaign over New Delhi's alleged meddling to keep Hasina in power. The Bangladeshi opposition claims Hasina's Awami League has won the past three general elections all because of India's support. The economic impact is not clear cut as Bangladesh imports many goods from its neighbors while India's export base is diversified, an economist says. लेकिन इसके अंदर ये जो इनकी रिपोर्ट का हिस्सा है ना कि soon after the India out campaign was launched, many shops in Bangladesh reported a drop in sales of many previously popular Indian consumer products such as cooking oil, processed foods, toiletry, cosmetics and clothing. Some shopkeepers said they failed to clear old stock and had stopped taking inventory of goods from India. ये क्लियरली बता रहे हैं कि हिट पड़ा है, बड़े लेवल पर हिट पड़ा है इस तहरीक की वजह से। और आगे भी इसी हवाले से वो कहते हैं कि employees from several stores of retail chains Shopno, Agora and Meena Bazar in Dhaka and Chittagong said they were offering Indian products at heavily discounted prices to clear stock since the anti-India campaign was launched and many customers began avoiding buying them. अच्छा, कितना डिस्काउंट दे रहे हैं वैसे? आपको ये जानकर हैरत होगी कि वो जो प्रोडक्शन कॉस्ट होती है ना, यानी किसी भी प्रोडक्ट को बनाने में जितना पैसा लगता है, उससे भी कम पे Indian products बेचने के पीछे लगे हुए हैं shopkeepers वहाँ के, कि ये निकले और जान छूटे हमारी, क्योंकि उनको नज़र आ रहा है कि ये जो campaign है ना ये मतलब शदीद होती जा रही है, इसमें ठहराव नहीं आ रहा।
ये दिन ब दिन तेज़ होती जा रही है। तो जिन जिन के पास Indian products हैं वो बेचने के चक्कर में, खाली करवाने के चक्कर में, तो कितना डिस्काउंट वो दे रहे हैं इस हवाले से साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट की इसी स्टोरी में pinaki bhattacharya के इंटरव्यू का ये हिस्सा देखिए कि activist Bhattacharya said that some distributors in Dhaka told him that demand for Indian products had dropped significantly since last month. Although some retailers are managing to sell away some Indian products after offering as high as 50 to 80% discounts, they are not keen to restock, the distributors told me, Bhattacharya said. 50 से 80 फीसद discount, would you believe that? यानी ये तो कॉस्ट प्राइस जो होती है जिसको बनाने का खर्चा आता है उससे भी कम प्राइस पे आप यूँ समझें कि ये बेच रहे हैं सिर्फ इस वजह से कि ये निकले प्रोडक्ट्स और जान छूटे हमारी, कुछ ना कुछ तो मिल जाए आखिर में। तो ये वाला एक एटीट्यूड हमें डिस्ट्रीब्यूटर्स का और shopkeepers का नज़र आ रहा है, मजबूरी है उनकी, और वो रीस्टॉक भी नहीं कर रहे क्योंकि उनको नहीं पता कि ये campaign कब तक चले और डिमांड तो वैसे इसकी गिरी हुई है, तो they don't know कि what's gonna happen in future अगर वो इंडिया के प्रोडक्ट्स ख़रीदते हैं यहाँ पे। तो अच्छा, इंडिया का क्या रिस्पॉन्स आया है? साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट वाले उनसे भी इनपुट लेने गए, उनसे भी पूछने गए कि ये जो तहरीक इतनी बड़ी चल रही है वहाँ पर, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। तो रूलिंग पार्टी जो बीजेपी है उनके एक सीनियर लीडर हैं आलोक वाट्सा, उनके हवाले से साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट कहता है कि उन्होंने इन इल्ज़ामात को बेसलेस करार दिया कि हम इंटरफेरेंस करते हैं, लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा कि Sheikh Hasina's government is secular, it plays a good role in maintaining communal harmony in the country, India morally supports her government, Watsa said. यानी वो कहते हैं हम इंटरफेयर नहीं करते लेकिन हम सपोर्ट करते हैं शेख हसीना को। अब ये देखें अगेन कंट्राडिक्टरी यहाँ पर बातें कर रहे हैं, कहते हैं कि हम इंटरफेयर नहीं करते लेकिन फिर कहते खुद भी कहते हैं कि हाँ हम सपोर्ट भी करते हैं। तो ये जो है इंटरफेरेंस के ही डेफिनेशन में आता है बाय द वे। और आगे बीजेपी के नेता कहते हैं कि we are not at all bothered about so called India out campaign which is being pushed by some fringe elements. This campaign is detrimental to the interest of the people of Bangladesh. आपको परेशान होना चाहिए, बीजेपी सरकार की को मेरी ये सलाह है कि आपको परेशान होना चाहिए। इसकी वजह यह है कि ये campaign सिर्फ सोशल मीडिया तक महदूद नहीं रही, गलियों सड़कों में आ गई है। अब वो बैनर भी लग रहे हैं वहाँ पर, साइन बोर्ड्स भी लग रहे हैं और लोग पैम्फलेट्स छपवा के डिस्ट्रीब्यूट भी कर रहे हैं अपने मदद आप के तहत, और वहाँ पर रैलियाँ भी निकलना शुरू हो गई हैं। मुख्तलिफ शहरों से मुझे तस्वीरें और लोग जो है वो वीडियोस भेज रहे हैं, प्रोटेस्ट जो वहाँ पर हो रहे हैं boycott india campaign के हवाले से मुख्तलिफ शहरों में हो रहे हैं। अगर आपको भी बाय द वे अपनी कोई ओरिजिनल वीडियो भेजनी है ना इस campaign के हवाले से, अगर आपके लोकल इर्द गिर्द में ऐसा कोई मुजाहरा या ऐसा कोई प्रोटेस्ट हो रहा हो तो मेरे फेसबुक के पेज पे इनबॉक्स में ज़रूर वीडियो भेजिएगा। अगर आपने कहीं पे शूट की हुई हो तो मैं कोशिश करूँगा आने वाले एपिसोड्स में उनको यहाँ पर शेयर करूँ BROADER VIEW के अंदर। लेकिन एक ऐसा ही आखिर में प्रोटेस्ट आपको दिखाता हूँ जो कि ढाका के अंदर हुआ है boycott indian products campaign के हवाले से। तो परेशान होना चाहिए, मोदी सरकार को होना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ सोशल मीडिया पे नहीं रही तहरीक, अब ये गलियों और सड़कों पे आ चुकी है।
Indian পণ্য, Indian পণ্য, ভারতীয় পণ্য, Indian পণ্য, ভারতের বিরুদ্ধে ভারতীয় পণ্য, boycott boycott Indian পণ্য, Indian পণ্য, ভারতীয় পণ্য, Indian পণ্য, ভারতীয় আগ্রাসন রুখে দাও জনগণ, ভারতীয় আগ্রাসন রুখে দাও জনগণ, চলছে লড়াই চলবে, গণ অধিকার লড়বে, গণ অধিকার লড়বে, ভারতীয় পণ্য, ভারতীয় পণ্য, boycott boycott, ভারতীয় পণ্য, চলছে লড়াই চলবে, গণ অধিকার লড়বে, ভারতীয় আগ্রাসন রুখে দাও জনগণ।